मैं गुर्पी सिंग मेहदूदाँ पहले दार टीवी देखन वाले सुमुच्चे दर्सकांदा स्वागत करदाँ ते अज सी एक बहुत एम गलवात कर जा रहे हैं साथे दर्म्यान जड़े ने बाम सेव दे जड़े कौमी प्रदानने बामन मेशराम जी एक प्रमुक शक्षि आजिए ने ने हैं साथे दर्म्यान जड़े घलबात करने दे ने असी उन्हाना ना गलवात कर दे जड़े चान जारे हैं ते पैरेदार दे सब्सक्राइब व्यवने परड़े rapida या पियरे दूनाना है और एक नशनल मुदा आपके भी दन्यवाद पहरे दर्ट आपके बात हम करने जारे हैं वो सबसे बड़ा इशु के प्रेजन्ट समें जो हमारे अख़बार में आज ही जदिए हम बात करें तो आज ही हमारे अख़बार में एक इबियम के उपर खबर शपी है के बहुत से जस्तारा जो संगठन कट वो एबियम के उपर बहुत बड़ी लड़ाई लड़ रहे हैं और आगले जो मतदान है वो एबियम से ही करवाना चाहते हैं और आपने तो जह लड़ाई सुरू की थी जे बिस्तार से आप थोड़ा से डेटेल से बता दीजिए के एबियम की लड़ाई आपने कहां कब थन में रिजल्ट आया तो हमने इसके बारे में चानमीन की तो हमें एक बहुत बड़ी बात जानकारी मिली कि 8 अक्टूबर 2013 को सोप्रिम कोट ने इवियम मशीन के विरोध में एक बहुत बड़ा फैसला दिया था वो फैसला ये था कि इवियम मशीन को पेपर ट्रेल मशीन लगाए बगेर फ्री फेर एंड ट्रांस्परेंट चुनाओ नहीं हो सकता मगर 2014 का चुनाओ इवियम मशीन को पेपर ट्रेल मशीन लगाए बगेर ही किया गया ये एक बड़ी वज़े थी जिसकी वज़े से बिजेपी के लोगों को सफलता मिली इस वज़े से हम लोगों ने इसके लिए इसके विरोध में जन जागरण अवियान साल भर में चलाया है 2014 में और फिर उसके बारे में जो डाटा हमने इकटा किया उसके आधार पर पहले हमने बॉम्बे हाई कोट, चंदिगड हाई कोट और पटना हाई कोट तीन हाई कोट में केज दायर किया तो चंदिगड हाई कोट से हम लोगों को ये कहा गया कि चूंकि ये सुप्रिम कोट का निरने है इसलिए इस पर हम फैसला नहीं दे सकते आपको सुप्रिम कोट जाना होगा सुप्रिम कोट में हम गए और जाने के बाद 24 अपरेल 2017 को सुप्रिम कोट ने हमारे केस में हमारे फैवर में निरने दिया कि सारे देज भर में EVM मशीन लगाई जाएगी 100% EVM मशीन को लगाई जाएगी पेपर टेल मशीन लगाई जाएगी मगर वो फैसला अधादूरा फैसला था क्योंकि हमने पेपर टेल मशीन लगाई जाती है मगर पेपर टेल मशीन के दारों जो कागत बाहर निकलता है उस कागत की गिंती होती नहीं है जब तक वो कागत की गिंती नहीं होती है तब तक EVM मशीन में घोटाला होता रहेगा इसलिए ये अभियान हम लोगों ने जारी ही रखा और अभी इस मैने के 15 अगस्त के पहले पहले हमारी केस जो है वो सुप्रिम कोड में हम लोग दायर करेंगे पेपर टेल मशीन के विरोध में अभी तब जो केस थी वो EVM मशीन की थी EVM मशीन के विरोध की केस हमने जीत ली थी पेपर टेल मशीन के विरोध में जो उन लोगों ने तीन रूल बनाए हैं वो रूल जिसकी वज़े से पेपर टेल मशीन लगाने के बाद भी उसको प्रभावीन बनाया गया इसलिए हम लोगों ने ये योजना बनाई कि अब उसको भी चालेंज किया जाए और उसके साथ साथ अभी जो परिवरतनी आत्रा देश व्यापी हम लोग शुरू कर रहे हैं साथ अगस से मद्देपरदेश से उसका पहले नंबर का मुद्दा होगा इवियम मशीन और उसमें होने वाला गोटाला तो यह हम लेगोशित कर दिया सोशल मेडिया में हमरा कैمپेंच शुरू हो गया कैंपेंच शुरू होने के बाद सत्रा दल के लोगों की आज खबर आई खूशी की बात है कि वो लोग चुनाव आयोग को सारे लोग मिलकर मिलना चाहते हैं हमें तो खूशी की बात लगी मगर वो के बद चुनाव आयोग को मिलना चाहते मिलने से चुनाव आयोग इनकी बात मान लेगा हमें इसकी संभाव नगदर नहीं आती ये सत्रा दल के लोगों को चुनाव आयोग का घिराव करना चाहिए ये आंदोलन करना चाहिए ये आंदोलन करनी रहे तो मेरा अनुरूद है कि यदि सत्रा दल के लोग चुनाव आयोक का घेराव करते हैं तो हम लोग लाखो की संख्या में दिल्ली में उनका समर्थन करने के लिए बैलेट पेपर पर चुनाव लड़वाने के लिए लाने के लिए इस मुद्दे का हम लोग देश भर में समर्थन करेंगे और सत्रा दल के लोगों को हम लोग अगर वो लोग आंदोलन करते हैं तो लाखो लोग देश भर में देश भर से मैं दिली ले आँगा चुनाव आयोक के दबतर के पास अगर उन लोगों को ये बात मंजूर है तो हम लोग ये लडाई आरपार की लडाई लडते हैं नहीं तो हमारी लडाई हम लोग जारी रखे हुई इस बात वक्राइबी आपके पास कोई जानगारी है कि उन 17 दौल में से किसी ने मायावती की कोट में केस थी मगर जब हमने केस जीत लिया तो उसने केस विट्रो कर लिया तो उसी मुद्दे पर उसकी केस थी जब हम लोगोंने केस जीत लिया तो जीत लिया तो मायावती को भी फाइदा हो गया मायावती कहे रही हैं कि अभी पेपर टेल मशिन लगेगा तो घोटाला नहीं होगा तो हमारा कहिना है फिर भी घोटाला होगा जब तक कागज की गिंती जो है पेपर टेल वाली तब तक घोटाला होता रहेगा इसलिए हमारी लड़ाई जा रही है ABM का जदी मसला हल ने हुआ तो हम इसकी जो इसको तोड़ेंगे अगले जो 19 में चुनाव होने जा रहे हैं आपके साथ जो आपके नीचे काम करने वाले राजनीतिक दल हैं क्या वो चुनाव लड़ेंगे ज़ाँ ABM मशीने तोड़ने का काम करेंगे देज़ भर में हम लोगों ने ये ऐलान किया है कि 19 में यदि उन लोगों ने मशीन पर ही चुनाव करने का ऐलान किया तो हम लोग पूरे ताकत के साथ ये मशीन तोड़ेंगे जरूर और जोर जोर देकर मैं कही रहा हूं कि हम मशीन तोड़ेंगे और मशिन तोड़ने का जो हमारा अभियान है उसमेमान साब भी हमारे साथ में अभी हम दूसरे दलों से भी बारता कर रहे हैं अभी शरत यादो जिस भी हमारे बात हुई है वो भी बोल रहे है कि हम इस लड़ाई भी आपका साथ देंगे लेकर जदी जो एबियम मशीन तोड़ने की बात है उसकी जो सुरुआत है वो पहले कोई ट्रैल किया जाएगा जहां पर सीधा जिस दन बोटिंग होगी उसके किया जाएगा उननीस में ये किया जाएगा मगर पहले हमारा उसके विरोध में सारे देज भर में परिवर्तन यातरा के द्वारा लगातार इसके लिए जागरन किया जाएगा और लोगों को इस काम के लिए तयार किया जाएगा कि तोड़ने के लिए तयार रहो मतलब प्रदीयक बूत के लिए आप एक टीम खड़ा करने जाए आने वाले समय में लाखों की संक्या में जो बूत होंगे वहां हम लोग तैयर करेंगे अचा दोबारा हम ना जो दो बारत बंद था उसके ओपर चलते हैं क्योंकि अभी अभी आपने आज की भी जो ख़बर है कि जो राजनितिक बारती जानता पार्टी वो उसमें सुने कैबिने संसद में बिल एसी स्टी एक आक जैसे पहले था उसमें और थोड़ा संसुदन करन करने के लिए द्वार नहीं हैं उसके पहले ये पूरा इपीसोड है जाकर दो फिर दस प्रहल फिर चौदा आप नो गस्त को ऐसा बारत बंद का हो गया था वी दो ब्रहल जो बारत बंद हुआ था किसी भी संगठर ने उसको किसी भी इस्टेंपर्ड नहीं किया था कि हम ब बीस एक लोगों को आपस में इनका जो समाज की दूरूबी करने करने का कोई फर्मूला नए इसके पीछे का मकसद ये था कि आपका ये कहना केवल सोचल मेडिया के वज़े से ये हुआ ये बास सही नहीं है इसके बैकिंग में कांग्रेस के अंदर काम करने वाले जो शुडूल कास्ट शुडूल ट्राइब के लोग थे वो सक्रिये थे बिजेक वी के भी शुडूल कास्ट शुडूल ट्राइब के लोग सक्रिये थे और मेरे पास इसके गवा है, मेरे पास इवीडन से, उसके पीछे का कारण भी मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कांग्रेस के लोगों ने ये दो तारीक के बंद में समर्थन या तैयारी अंदरूनी करवाई उसके पीछे शडूल कास्ट और शडूल ट्राइब के लोग अगर बीजेपी के विरोध में अनॉइड हो जाएंगे तो बीजेपी को हरवाने का मनसुवा बनाएंगे तो 2019 के चुनाओं में शडूल कास्ट और शडूल ट्राइब का वोट कांग्रेस को मिले इसके लिए उन लोगों का प्लानिंग था है बीजेपी के लोग क्यों सामिल थे सेंट्रल यूनिट बीजेपी ने इन लोगों को गुपतरूप से ये कहा था कि ज़्यादा से ज़्यादा चेडूल कास के लोगों को सक्रिय करवा इससे OBC का दुरूई करण बीजेपी के समर्थन में हो जाएगा एससी एस्टी एक्ट्रासिटीज का जो मुद्दा है वो OBC के विरोध में बढ़काने का काम करते है तो OBC के विरोध में इसका दुरूई करण होगा बीजेपी के समर्थन में तो बीजेपी के समर्थन में हो इसके लिए BJP के लोग भी सक्रिया थी कि ये अंदोलन बड़ा हो तो OBC का दुरुविकरन हो जाएगा BJP के सबर्थन में तो ये टेस्ट करने के लिए BJP ने दस तारीका बंद करवाए OBC का टेस्ट करने के लिए कि अब OBC के लोग इसके विरोध में बंद करेंगे शरुल का शरुल ड्राइप ने जो बंद किया उसके विरोध में OBC के लोग बंद करेंगे ताकि रही वली जो कोई कसर रह गई है OBC की वो भी सारे के सारे BJP के सबर्थन में आ जाए मगर OBC के संगटनाओं ने उसको साथ नहीं दिया BJP के लोगों ने तो उनका खेल जो था BJP का वो खेल सबल नहीं हुआ खेल सबल नहीं हुआ इसलिए केंदर सरकार पर Atrocity Act के विरोध में Supreme Court ने जो फैसला दिया वो फैसला वो फैसला पीछे लेने के लिए दबाव बना कर उनों ये मेसेज दिया कि हम लोग इसके समर्थन में है फैसले के समर्थन में है ये ऐसा मेसेज इसलिए दिया क्योंकि वो विविसी को मेसेज देना चाहते थे कि आप हमारा साथ दो हम तुमारे साथ दे रहे है तुमारे फैवर में जो यह जी अपलिया गोयल ने फैसला दिया हम उसको ने चेर्मन मना दिया नैस्टनल ग्रिन ट्रिमॉनल का यह सारा यह सारा प्लानिंग का हिस्सा था रनीती का हिस्सा था यह रनीती हमको समझना बहुत जोगी कि राजनीती में अगर आप रनीती समझे बगर कोई काम करते है तो दुश्मनों के trap में फसने का खत्रा है ये बात हम लोगो को समझना होगा अंसूचित जाती और जन जाती के लोगों ने नेतरुत वहीन होकर जो काम किया उसके पीछे कंग्रेस थी ये एक lot नेतरुत वहीन नहीं था पर्दे के पीछे कॉंग्रेस देतरू तो कर रही थी एक बात और भी है ऐसा तो नहीं कि दो तरीक को S.E.S.T. को लोगों का एक बड़ा अंदोलन खड़ा करके पूरे देश में उनके खलाब एक जहर तयार की और दस तरीक को उसी जहर को जो पैरामीटर लगा के देखा गया कि वो इस वर्ग के खलाब कितनी की जहर बन गया है मजलब O.B.C. का दुरूवी करण कितना हो सकता है सांदोलन से टेस्ट करने के लिए पैरामीटर जो है वो दस तारिक में फिक्स किया था मगर उसमें B.J.P. ने देखा कि O.B.C. का हमको दुरूवी करण नहीं हो रहा है इसलिए अभी आपने देखा होगा आज की ख़बर देखा होगा कि O.B.C. का जो कमिशन इनों ने रद्द किया था उसको सवेधानी दर्जा दिया सवेधानी दर्जा तो शरूल का, शरूल ट्राइफ के कमिशन को भी है उसका कुछ नहीं हुआ और O.B.C. को सवेधानी दर्जा देने से क्या होने वाला है कुछ होने वाला नहीं नहीं है उससे कोई फायदा होने वाला नहीं है क्योंकि S.C.S.T. को कोई फायदा नहीं हुआ तो OBC को क्या होगा ये फिर बाद समझ रहे हैं किबल सवेधानिक दर्जा देने से मान लो हाजी हाजी करने वाले आदमी अगर कमीशन में चेर्मन बना दो तो बीजेपी को खुश करने के लिए काम करेगा तो OBC को खुश करने के लिए काम नहीं करेगा क्योंकि SCST के जो चेर्मन है वो कुछ नहीं कर रहे हैं जहां पर इस बात को हम कह सकते हैं जो बनमे में उन्होंने पहले किया था वो ही एपिसोड ने दोरा दोराया इस मामले में वो इसलिए करते रहते हैं कि मेडिया उनकी बातों को वज्जो दे करके सारे देजबर में वातावरन बनाती उनके फेवर में क्योंकि कॉंकि कॉंग्रेस ये बात समझ चुकि है कि SCST के जो लोग है जागरत हो गए और ये कॉंग्रेस को वोड़ देने के लिए तयार नहीं है इसलिए उन्होंने प्लान बनाया कि BJP के विरोध में लोगों को अनौइट किया जाए ताकि इनके लोगों के सामने कांग्रेस के अलावा कोई विकल अपना हो BJP को हरवानी के लिए ये तो रास नितिक दावपेश का मामला है एक मामले में वो कह प्लिटिकल नहीं मैं उसको समाज के एंगल से बाचिकत करूँगा कि जैसे सर्जाद कुछी थे बीमपी का आपस में गर्जोड हुआ है ये दो पार्टियों का गर्जोड है जो बचारदरा का सुमेला जहां दो व्यक्तियों का एक ही बचारदरा के उपर सुमेला जिन्दगी पर बैकवड लोगों की लड़ाई संसत के बाहर और संसत के अंदर भी लड़ते रहे वो अकेले हो गए अभी नितिश कुमार छोड़ के चला गया तो हमने सोचा अकेले अकेले लड़ाई लड़ने से तो सभलता मिलेगी ने तो समाम किसम के जो बैकवड है तमाम किसम की अकलियते जो है कटगिंती के लोग है ये मिल करके काम करे काम करे तो उसका फाइदा होगा फाइदा होगा इसलिए हमारी भी उसमे सहमती है और हम जो बामसे भारत मुक्ति मौर्चा आफशुड और्गनाईजिशन चलाते हैं सारे देजबर में हमारा नेटवर्क सारा देजबर में फैला हुआ है हम मुद्दा आधारी समर्थन करेंगे इनका अगर ये तमाम किसम के बैकवर्ट्स और माइनोरिटी के जो लोग है उनके उपर होने वाले अन्य अत्याचार का मुकाबला करने के लिए लड़ाई लड़ते हैं तो हम उनका समर्थन करेंगे मुद्दा आधारी देज़ मामिल में पैस एक बात और भी है और बीएंपी की विचारधारा एक है ऐसा जो आपका कहिना है वो बात सही नहीं है बीएंपी की विचारधारा अगर काचिराम जी की पहले से बनी बनाई विचारधारा रही होती तो फिर तो बीएंपी बनती नहीं वो तो मायावती ने वो विचारधारा का त्याग कर दिया और बी फौर बहुजन के बजाए बी फौर ब्राह्मन समाज पार्टी हो गई अभी चेंज हो गया आप पत्रकार लोगों को बताती नहीं सही किसम से मायावती नारत हो जाएगी इस वो जैसे इसलिए मैं बता रहा हूँ कि मायावती ने विचारधारा का मामला चोड़ दिया आप बोलेंगे इसका सबूत क्या है इसका सबूत यह है कि मायावती के पार्टी के द्वारा एक नारा लगाया गया कि ब्रह्मा हाती नहीं गनेश है ब्रह्मा मिश्नुमेश है फिर ब्राह्मनों ने मायावती के समर्थन में नारा लगाया कि ब्राह्मन शंक बजाएगा तो हाती दिल ली जाएगा नहीं बजाएगा तो फिर नहीं जाएगा तो यह जो नारा है यह इता दूत है कि यह तो ब्रह्मन समाज कि यह बहुजन समाज कर्टी अब रही नहीं है इस वज़े से बहुजन समाज पर्टी के बहुत सारे वरकर गिजबर में चोट रहे आज में बें ऐसी फ़शन पर चलती हुं देखा कि मायावती के पार्टी में बड़ा फेर बदल पता नहीं वो क्या ख़बर है शाहिद प्रेस कांफरेंस किया होगा मायावती न सवेरे टीवी पर कोई चल रहा होगा अभी हमने देखा नहीं है नहीं जैसे जैसे यह बात चल रही है तो कल को मैं जहां तक जदी राजनीत केंगल से देखा तो शर्द जादबह जो उनका भी मायावती चीते काफी नेड़ता है तो यह कल को लगवा कि चुनाव आएंगे लगवा का कठे होने की सवाब ना है फिर आपका उनके साथ जो को हरवाने के लिए अगर मायावती काम करती है तो उसका स्वागत करेंगे वर ऑर्न कमजुर होगा भारहन को तो तो कमजुर करने का काम माया होती करेंगे ऐसा लगताiya क्रेगी तो स्वागत की बात है बामने मेशरम जी जिन्नों ने आज अची पीजो बहुत अथा बचारों पर मुद्वों पर बात की अमें हमारे साथ अभी शुर्मी मंडलत अबारे पार्टी और इनकी पार्टी साथ साथ हरे एक गाओं हरेक कस्बे में हरेक तसील में हरेक जिले में जाएगी और इसमें शामल हम होंगे हमारा तजर्बा है कि जो सिक दर्म है उसने जात पात को खत्म कर दिया है और जो बाबू जी का अजेंडा है ये अजेंडा स्ट्री पी सी का होना चाहिए था शुरू से जो स्ट्री पी सी ने ये काम ने किया अब हमारी पार्टी और इनकी पार्टी सिखों में और पंजाब में ये काम कर रही है और कर रहे है शाह कोट के एलेक्शन में हम दोनों कठे थे और हमने काम किया है बहुत बहुत दोने बाद सरदार समान जीद का और बामन मेशरम जीद का जिन्होंने आज के बारे में बहुत एहम बचारें दी मैं गोर्पी सिंग मैदूदा पहरे देजा टीवी दो देना